बेटे लास्ट क्लास में हम लोगों ने परक्विजिट्स पढ़ना स्टार्ट किया था और हमने सिर्फ थ्योरेटिकल बातें डिस्कस की थी, और आज की क्लास में हम एक एक करके परक्विजिट्स को समझना शुरू करेंगे। परक्विजिट्स में सर क्या पढ़ना है? तो परक्विजिट में आपको यह समझना है कि बेसिकली जो परक्विजिट्स हैं वो आपके लिए एम्प्लॉइज के लिए एक फैसिलिटी है, और फैसिलिटी की वैल्यू कैसे कंप्यूट होगी ये बेसिकली रूल्स हमने पढ़ने हैं। और मैंने आपको बताया था कि लगभग हमारे पास 17 परक्विजिट्स आने वाले हैं और कुछ परक्विजिट <clears throat> बड़े हैं, कुछ परक्विजिट छोटे भी हैं, तो रूल्स आपको याद करने होंगे। ठीक है सर, तो आज कौन सा परक्विजिट लेंगे? तो बेटे परक्विजिट में हमारे पास जो सबसे पहला परक्विजिट था वो था एकोमोडेशन। आपको याद है? सबसे पहले दो परक्विजिट जो हमारे पास थे वो मैं आपको दिखाता हूं। जब हमने आपको परक्विजिट्स पढ़ाया था तो हमने आपको बताया था कि परक्विजिट्स के अंदर सबसे पहले रेंट फ्री अकोमोडेशन और कंसेशनल अकोमोडेशन। तो सबसे पहले आज हम इन्हीं दोनों परक्विजिट्स की बात आपके साथ करेंगे। हेडिंग डालेंगे सबसे पहले वैल्यूएशन ऑफ अकोमोडेशन। हम दोनों को एक साथ डिस्कस करेंगे, रेंट फ्री को भी और कंसेशनल को भी। ठीक है सर, ये जो एकोमोडेशन है तो बेटे पहले हम आपको बता दें कि एकोमोडेशन के रूल क्या हैं। तो गवर्नमेंट कह रही है एकोमोडेशन की अगर आप वैल्यू निकालना चाहते हो तो ये इस बात पे डिपेंड करता है कि एकोमोडेशन किसको दी गई। क्या एकोमोडेशन गवर्नमेंट एम्प्लॉय को दी गई, ठीक है, तो गवर्नमेंट एम्प्लॉय मतलब this is provided by government, या फिर accommodation provided by non government employers, तो अदर एम्प्लॉयर।
या फिर एकोमोडेशन प्रोवाइड की गई इन अ होटल। तीन तरह के हमारे पास बेसिक इसमें रूल्स आएंगे। ठीक है सर, अगर हम गवर्नमेंट की बात करेंगे तो इसमें सेंट्रल गवर्नमेंट आएगी और स्टेट गवर्नमेंट आएगी। तो कई बार गवर्नमेंट के अंदर ना लोकल अथॉरिटी भी आती है, लेकिन लोकल अथॉरिटी यहां पर कवर्ड नहीं है। तो local authority is not covered. ठीक है सर, जब हम एकोमोडेशन की बात करते हैं तो आपको बता दें कि एकोमोडेशन दरअसल दो तरह की होती हैं। अनफर्निश्ड, इसका मतलब गवर्नमेंट ने आपको मकान दिया लेकिन मकान के अंदर कोई फर्नीचर, कोई टीवी, फ्रिज, सोफा, ये सब सुविधाएं नहीं दी। अगर ये सुविधाएं भी दी हों तो कहलाता है फर्निश्ड। इसी तरह से जब अदर एम्प्लॉयर आपको देगा तो वो भी या तो अनफर्निश्ड होंगी या फिर वो फर्निश्ड होंगी। ठीक है सर, हम सभी को एक साथ में डिस्कस कर लेंगे, इसमें कोई ज्यादा घबराने की बात नहीं है। चलिए जी, सबसे पहले लेते हैं accommodation provided by government employee. तो accommodation provided by government, state government थी या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट थी, इन दोनों ने अकोमोडेशन प्रोवाइड कराई। सर कैसी अकोमोडेशन प्रोवाइड कराई? अनफर्निश्ड होगी या फिर फर्निश्ड होगी? ठीक है, अगर अनफर्निश्ड है तो यहां पर लाइसेंस फी ली जाती है, licence fee fixed by the government.
आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। आपको गवर्नमेंट कह रही है कि हमने पहले से ही वैल्यू फिक्स कर रखी है कि एम्प्लॉय की इनकम में क्या लिया जाएगा, ये वाली वैल्यू ली जाएगी। लेकिन वैल्यू का नाम थोड़ा सा ना डिफरेंट है। लोग कहेंगे कि अकोमोडेशन के लिए लाइसेंस फी, नाम रख दिया लाइसेंस फी। तो गवर्नमेंट जब अपने एम्प्लॉयज को अकोमोडेशन देती है तो उनकी कैटेगरी के अकॉर्डिंगली उसने वैल्यू फिक्स की हुई है, वही वैल्यू आपको उठा करके एम्प्लॉय की इनकम में ऐड कर लेनी है। अनफर्निश्ड का मतलब क्या है? सिर्फ मकान मिला तो मकान के लिए होगी लाइसेंस फी। फर्निश्ड का मतलब क्या है? फर्निश्ड का मतलब है सर मकान भी मिला और साथ में फर्नीचर भी मिला, तो ये वाली वैल्यू भी यहां पर होगी। तो यहां पर फर्निश्ड के केस में licence fee fixed by the government plus value of furniture. अब सर ये वैल्यू ऑफ फर्नीचर क्या है? तो बेटे वैल्यू ऑफ फर्नीचर होती है 10% ऑफ कॉस्ट ऑफ फर्नीचर। अगर तो फर्नीचर गवर्नमेंट ने खरीद के दिया हुआ है एम्प्लॉय के मकान में, तो जितने की भी गवर्नमेंट को उसकी कॉस्ट आई थी उसका 10% आपने ऐड कर लेना है, ठीक है। जस्ट लाइक डेप्रीसिएशन के जो गवर्नमेंट की जो एसेट उसने दी हुई है मकान के साथ, तो उसमें गवर्नमेंट को क्या नुकसान हुआ, एक डेप्रिसिएशन का नुकसान हुआ, तो वो आपने जोड़ लेना है। और क्वेश्चन आपको बता देगा कि एम्प्लॉय को क्या-क्या फर्नीचर दिया गया था और उस फर्नीचर की कॉस्ट क्या थी। तो गवर्नमेंट ने कहा वैल्यू बहुत सिंपल है, 10% ले लेना, ठीक है। या फिर हो सकता है कि गवर्नमेंट ने वो फर्नीचर खरीद ना रखा हो, लेके रेंट पे लेके दे रखा हो, तो फिर एक्चुअल हायर या फिर रेंटल चार्जेस। सर हो सकता है कुछ फर्नीचर खरीद के दिया हो और कुछ फर्नीचर किराए पे लेके दिया हो, तो जो फर्नीचर परचेज करके दिया होगा उसके लिए <clears throat> 10% ऑफ द कॉस्ट ले लेंगे, और जो फर्नीचर रेंट पे लेके दिया होगा उसके लिए रेंटल वैल्यू ले लेंगे। ठीक है सर।
सर ये जो वैल्यू है और ये जो वैल्यू है दोनों सेम है। अनफर्निश्ड है तो केवल हाउस की वैल्यू है, और अगर फर्निश्ड है तो हाउस की वैल्यू के साथ फर्नीचर और जोड़ दिया, ठीक है। लेकिन सर ये वैल्यू किस केस में है? तो बेटे ये वैल्यू तब है जब आपकी एकोमोडेशन रेंट फ्री थी। रेंट फ्री मतलब सरकार आपसे कुछ नहीं ले रही। एक दूसरा भी तो केस हो सकता है सर। मैंने कहा क्या? Concessional accommodation. What is the meaning of concessional accommodation? Concessional का मतलब होता है कि गवर्नमेंट ने आपसे कुछ ना कुछ चार्ज किया है, फ्री में नहीं दिया। और हमारे पूरे परक्विजिट में एक रूल चलेगा, लिखा हो या ना लिखा हो, ठीक है। हम हर परक्विजिट वैल्यू में से माइनस करेंगे amount recovered oblique charged from employee. अगर कोई परक्विजिट आपको कंसेशनल रेट पे मिला है तो इसका मतलब है आपसे उसका अमाउंट चार्ज किया गया है, और अमाउंट चार्ज किया गया है तो मैं उसे माइनस कर दूंगा। अगर किसी परक्विजिट में मैं लिखना भूल जाऊं माइनस अमाउंट रिकवर्ड या चार्ज फ्रॉम एम्प्लॉय, तो ये अंडरस्टूड है, ठीक है सर। मैंने कहा यस। देखिए अगर मैं आपसे कहता हूं कि ये रेंट फ्री एकोमोडेशन है तो वैल्यू होगी सिर्फ इतनी, खत्म। अगर ये कंसेशनल एकोमोडेशन है तो फिर इसमें से ये और माइनस कर दो, मतलब इतना आपकी वैल्यू बनती थी और इतना आपसे चार्ज कर लिया गया और ये आपकी एकोमोडेशन की वैल्यू बन गई। लेकिन इस परक्विजिट में टर्म यूज हो रही है रेंट फ्री और कंसेशनल। मैं कह रहा हूं आगे से अगर ये टर्म ना भी यूज हो तो भी गवर्नमेंट के पास रूल यही है कि आपने ये नहीं देखना, आपने वैल्यू निकालनी है जो हम बताएंगे, और एम्प्लॉय से पूछना है क्या तुमसे कुछ रिकवर होता है। अगर उसने कहा यस मुझसे रिकवर होता है तो माइनस कर देना। सर तो ये वाली रिकवरी तो यहां पर भी हो सकती है। मैंने कहा यस यहां पर भी हो सकती है। तो जिस भी परक्विजिट की आप वैल्यू निकालेंगे तो ध्यान रखना उसके बाद ये बात हमेशा अंडरस्टूड है कि आपने माइनस करना है अमाउंट रिकवर्ड फ्रॉम एम्प्लॉय, और ये माइनस करने के बाद जो वैल्यू बचती है गवर्नमेंट कह रही है वो एम्प्लॉय का बेनिफिट है और उसे हम टैक्स करेंगे।
सर क्या एग्जाम में इसका क्वेश्चन आएगा? तो डेफिनेटली ये तो इतना सिंपल है कि इसका क्वेश्चन आने का चांस ही नहीं है। तो यानी एग्जाम में अगर आपको क्वेश्चन आता है तो वो अदर एम्प्लॉयर का आता है। ठीक है सर, तो आइए हम अदर एम्प्लॉयर का डिस्कस, डिस्कस करते हैं। चलिए जी, accommodation provided by other employer, accommodation provided by other employer, यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट को छोड़ करके हम बात करेंगे। आप गवर्नमेंट के पास काम नहीं करते हैं और आपके एम्प्लॉयर ने आपको एक मकान दिया। सर कैसा मकान दिया? खाली मकान दिया, फर्नीचर दिया? मैंने कहा चलिए वो बाद में बात करेंगे। फर्नीचर के साथ में हम सिर्फ केवल थोड़ी सी वैल्यू और ऐड कर देते हैं। तो पहले हम बात करते हैं अनफर्निश्ड। तो मैं सबसे पहले अनफर्निश्ड की बात करता हूं। ठीक है सर, अगर अनफर्निश्ड मकान दिया और आपका एम्प्लॉयर गवर्नमेंट नहीं थी तो फिर इसकी वैल्यू कैसे निकालेंगे? तो गवर्नमेंट ने रूल में लिखा है कि इसके लिए ये चेक करना होगा कि आपके एम्प्लॉयर ने उस एकोमोडेशन को ओन कर रखा था या टेकन ऑन हायर या रेंट पे ले रखा था। ठीक है सर, अगर, अगर आपके एम्प्लॉयर ने उसे ओन कर रखा था तो फिर गवर्नमेंट कहती है कि इसकी वैल्यू निकालने के लिए आपको उस एरिया की पॉपुलेशन चेक करनी पड़ेगी। तो आपको चेक करनी पड़ेगी what is the population of the city जहाँ आपको हाउस दिया गया है, उस पॉपुलेशन की सिटी, सिटी की पॉपुलेशन क्या थी। ठीक है, अब सर पॉपुलेशन कैसे पता चलेगी?
तो पॉपुलेशन कैसे पता चलेगी? तो गवर्नमेंट कहती है इसके लिए हम लोग सर्वे करवाते रहते हैं, तो आपको 2001 सेंसस, मतलब 2001 में जो पॉपुलेशन की काउंटिंग की गई थी उसके अकॉर्डिंगली आपको चेक करना पड़ेगा। तो गवर्नमेंट ने इसे पहले तो बांटा केस नंबर 1 कि आपको एकोमोडेशन दी गई ऐसी सिटी में जिसकी पॉपुलेशन, जिसकी पॉपुलेशन अप टू 10 लाख थी। अब आपको बता दें कि बेटे वो सिटी बहुत छोटी होगी जिसकी पॉपुलेशन 10 लाख भी ना हो। वर्ड स्टेट नहीं है, सिटी है। स्टेट तो बहुत बड़ा होता है, स्टेट के अंदर सिटी है। सर हो सकता है कि उसकी पॉपुलेशन 10 लाख से ज्यादा हो, तो गवर्नमेंट कह रही है। फिर दूसरा है population more than 10 lakh but not exceeding 25 lakh, या किसी ऐसी सिटी में मकान दिया था जिसकी पॉपुलेशन 10 लाख से तो ज्यादा थी लेकिन 25 लाख से ज्यादा नहीं थी। इसका मतलब है कि 25 लाख तक हो सकती है। 25 लाख को अगर वो क्रॉस कर गई तो फिर केस नंबर 3 आ जाएगा, मोर देन 25 लाख। ठीक है सर। अब देखिए जी, एकोमोडेशन देने वाला कौन? Non government employer. Accommodation किसकी बात हो रही है? सिर्फ मकान की बात हो रही है। अगर एम्प्लॉयर ने इसे ओन किया हुआ है तो फिर पॉपुलेशन को देखना पड़ता है। ठीक है सर। पॉपुलेशन थी अप टू 10 लाख, इसका मतलब है कि वो एरिया जो है वो छोटा एरिया है और छोटे एरिया में दरअसल मकान सस्ते मिल जाते हैं, इसीलिए गवर्नमेंट ने कहा इस केस में आपकी वैल्यू होगी 7.5% ऑफ सैलरी।
सर सैलरी का 7.5%। अब बच्चा कह रहा है कि सर ये सैलरी क्या वही सैलरी है जो हमने हाउस रेंट अलाउंस में पढ़ी थी? तो आंसर इज नो, ये सैलरी अलग है। क्या सर ये वो सैलरी इनकम है जो हम इस चैप्टर में ढूंढ रहे हैं? आंसर इज नो। आप याद कीजिए हाउस रेंट अलाउंस में मैंने आपको बताया था कि जब भी गवर्नमेंट एग्जेम्पशन की बात करेगी या आपके परक्विजिट्स की वैल्यूएशन की बात करेगी और उस रूल के अंदर गवर्नमेंट सैलरी लिखेगी तो वो आपको सैलरी का मतलब बता देगी कि सैलरी में क्या इंक्लूड करना है और क्या नहीं इंक्लूड करना। बच्चा कह रहा है कि सर इसका मतलब एचआरए में सैलरी कुछ और डिफाइंड है और यहां पर कुछ और डिफाइंड है, तो इस चैप्टर में ना जाने हर जगह अलग-अलग सैलरी डिफाइंड है। मैंने कहा यस, और आपको ये याद करना पड़ेगा। यहां पर सैलरी गवर्नमेंट फिर डिफाइन करेगी, रूल में डिफाइंड है कि सैलरी में क्या लेना है, वो एचआरए से डिफरेंट है, उसकी बात थोड़ी देर के बाद करेंगे। ठीक है सर। सर पॉपुलेशन बढ़ गई, इसका मतलब शहर बड़ा हो गया, और शहर बड़ा हो गया तो इसका मतलब है वहां पर महंगाई ज्यादा हो गई, महंगाई हो गई तो फिर गवर्नमेंट कहती है कि आपकी सैलरी का 10%, और ये सैलरी और ये सैलरी दोनों की दोनों सेम है। सर शहर और ज्यादा बड़ा हो गया, मोर देन 25 लाख, ठीक है, तो फिर 15% ऑफ सैलरी। सर अगर ये रेंट पे लेकर के दिया गया है, अगर ये रेंट पे लेके दिया गया है तो फिर एक्चुअल रेंट और 15% of salary whichever is lower in all cases. इसका मतलब पॉपुलेशन का यहां पर कोई यूज नहीं है, population is not considered. Population को देखना मत, सिंपल रूल लगाना। एक्चुअल रेंट क्वेश्चन आपको बता देगा या फिर 15% ऑफ सैलरी, दोनों में से जो भी लोअर होगा वो इस केस में आपकी वैल्यू ऑफ द परक्विजिट बन जाएगा। ठीक है सर।
ये जो भी आपकी वैल्यू बनेगी ये अनफर्निश्ड की वैल्यू है, और इसमें बच्चे को अभी ये समझना बाकी है sir what is the meaning of the term salary. तो पहले हम ये बता दें मीनिंग ऑफ सैलरी। क्या ये सैलरी का मीनिंग वही है जो हमने हाउस रेंट अलाउंस में पढ़ा था? आंसर इज नो। तो इसका मतलब इसे याद करना पड़ेगा। वहाँ तो पहले मुझे बताओ हाउस रेंट अलाउंस में क्या थी, रिवीजन जरूरी है सर। हाउस रेंट अलाउंस में था बेसिक, डीए फॉर्मिंग पार्ट और फिक्स परसेंटेज ऑफ कमीशन। अपने दिमाग में बैठा लो, एचआरए वाली सैलरी वो अलग है, वो वाली सैलरी अभी आगे कई जगह यूज होगी, ठीक है। अब मैं बात करने जा रहा हूँ एकोमोडेशन के अंदर सैलरी का मीनिंग क्या है, और ये वाली सैलरी केवल एकोमोडेशन के लिए ही यूज होती है, बाकी जगह यूज नहीं होती। सर इससे पहले भी सैलरी को डिफाइन करने की बातें आई थी, जानते हो कहाँ आई थी? बताइए। स्पेसिफाइड एम्प्लॉय के केस में आई थी, जो कि मैंने आपसे कहा था कि आपको याद करने की आवश्यकता नहीं है, बेकार में कंफ्यूज हो जाओगे। क्यों? इसलिए क्योंकि हर एम्प्लॉय स्पेसिफाइड एम्प्लॉय बन गया था। ठीक है सर, यहाँ पर सैलरी का मीनिंग क्या है लिखिए जी, मीनिंग ऑफ सैलरी। सबसे पहले basic salary, basic plus DA, और डीए में रूल वही है कि डीए केवल उतना ही लेना जितना उसका फॉर्मिंग पार्ट हो, प्लस फी, बोनस, किसी भी तरह की कमीशन, चाहे वो फिक्स्ड है चाहे वो जैसे भी है, चाहे वो कमीशन सेल्स पर है चाहे वो कमीशन परचेज पर है, प्लस ऑल टैक्सेबल अलाउंसेस, यानी जो अलाउंसेस एग्जेम्प्ट हो उन्हें मत लेना, प्लस ऑल मॉनेटरी All monetary payments, all monetary payments except which are in the nature of perquisites, perquisites वाली मॉनेटरी पेमेंट्स को छोड़ देना, ठीक है। और ये भी याद रखना, चाहे वो whether due from one or more employer, हो सकता है एकोमोडेशन आपको एक ने दिया हो लेकिन आप नौकरी दो एम्प्लॉयर के यहां करते हो, तो दोनों एम्प्लॉयर से ये जो मिलेगा वो ऐड करना। थोड़ी सी अजीब बात लगती है कि सर जिसको मकान मिला हुआ है वो अ-, अ-, दो एम्प्लॉयर के पास काम कर रहा होगा, मतलब पार्ट टाइम एम्प्लॉय होगा। ठीक है, लॉ में लिखा है तो मैंने आपको एक बार बता दिया। बट डज नॉट इंक्लूड, अगर ये सैलरी के साथ साथ दिए हों तो इन्हें शामिल नहीं करना। पहला, dearness allowance which is not forming part. Sir ये बात तो ऊपर आपने लिख दी कि सैलरी में डीए का फॉर्मिंग पार्ट आएगा, तो यहां से क्लियर है कि नॉट फॉर्मिंग पार्ट नहीं आएगा, लेकिन लॉ ने स्पेसिफिकली बताया है कि नॉट फॉर्मिंग पार्ट को हटा देना। ठीक है सर, और बताओ, एग्जेम्प्ट अलाउंसेस को भी मत लेना। सर ये भी ऊपर से क्लियर हो गया था कि आपने लिखा है टैक्सेबल अलाउंसेस, यानी कि एग्जेम्प्ट अलाउंसेस नहीं लेना। Number three, value of perquisites, यानी कोई भी परक्विजिट को मत लेना। ठीक है सर। नंबर चार, कंट्रीब्यूशन टुवर्ड्स प्रोविडेंट फंड। अभी आपने प्रोविडेंट फंड पढ़ा नहीं है। प्रोविडेंट फंड दरअसल रिटायरमेंट पर मिलने वाला एक बेनिफिट होता है। तो प्रोविडेंट फंड के लिए जो कंट्रीब्यूशन होता है उसे इंक्लूड मत करना, और स्पेसिफिकली कहें तो ये एम्प्लॉयर वाला कंट्रीब्यूशन होता है। हालाँकि अभी आपको पता नहीं है, आगे चल के जब प्रोविडेंट फंड पढ़ेंगे तो आप समझ जाएँगे कि एम्प्लॉयर का जो कंट्रीब्यूशन होता है वो नहीं लेना। ठीक है सर, और क्या नहीं लेना? और जो आपको रिटायरमेंट बेनिफिट्स मिलते हैं वो भी मत लेना। रिटायरमेंट बेनिफिट्स का मतलब क्या है? जैसे कि आपको ग्रेचुटी मिली हो, ग्रेचुटी है, लीव एनकैशमेंट है। अब बच्चा कह रहा है सर ग्रेचुटी भी मुझे नहीं पता, मैंने कहा लेनी भी नहीं है, रिटायरमेंट बेनिफिट है, ग्रेचुटी है, लीव एनकैशमेंट है और कम्यूटेड पेंशन है, ये सब नहीं लेना। ठीक है। और जो सैलरी आप लोगे वो लोगे on due basis for the period for which accommodation was provided. इसका मतलब अगर आपको एकोमोडेशन पूरे साल की नहीं मिली थी, मान लीजिए फाइव मंथ्स के लिए ही एकोमोडेशन मिली थी, तो ये वाली सैलरी भी फाइव मंथ्स की ही लेनी है। ठीक है। देखिए क्या लेना है, बेसिक लेना है, डीए फॉर्मिंग पार्ट लेना है, फी लेना है, बोनस लेना है, कमीशन लेना है। ठीक है। अलाउंसेस बहुत सिंपल होते थे, तो सारे जो टैक्सेबल अलाउंसेस हैं वो लेने हैं, और साथ ही साथ कोई अगर मॉनेटरी पेमेंट दे रखी है जो कि in the nature of perquisite नहीं है वो लेनी है। अब sir in the nature of perquisite ना हो उसका कोई एग्जाम्पल बता सकते हो? मैंने कहा यस। उसका एग्जाम्पल हो सकता है, मान लीजिए आपको कोई ओवर टाइम पेमेंट मिली हो, वो लेनी है। ओवर टाइम पेमेंट कोई परक्विजिट नहीं होता। और फिर जो लेना है अगर वो कंफ्यूज हो रहे हो तो नहीं लेने वाले में चेक कर लेना, जैसे employer contribution to provident fund मत लेना, ग्रेचुटी, लीव एनकैशमेंट, पेंशन, कौन सी पेंशन, कम्यूटेड पेंशन मत लेना।
ठीक है, बाकी आप जैसे जैसे दो चार क्वेश्चन करेंगे, इस रूल को रिवाइज करेंगे तो सैलरी का मीनिंग आपके दिमाग में बैठने लग जाएगा। लेकिन एक बात मैं आपको बता सकता हूं कि एग्जाम के क्वेश्चन में या तो हाउस रेंट अलाउंस पूछा जाता है या फिर हाउस एकोमोडेशन पूछा जाता है। दोनों में से एक ना एक पॉइंट आपके एग्जाम में आएगा। और अगर सर नहीं आएगा तो हम कहेंगे कि सब्जी फीकी है, नमक ही नहीं है। ये एक मेन एडजस्टमेंट है, इसलिए इसको याद करना है। ठीक है सर, ये बात हो गई। अब सर ये एकोमोडेशन तो थी अनफर्निश्ड, मैंने कहा ठीक है। इसके साथ साथ अब बताइए what is the value of furnished accommodation. अभी हम क्वेश्चन भी करेंगे, लेकिन अभी आपने अपना फोकस इसी बात पर रखना है जो मैं आपको बता रहा हूं कि अगर एकोमोडेशन अनफर्निश्ड ना होकर के फर्निश्ड होती तो क्या फर्क पड़ता। सर क्या फर्क पड़ता? सबसे पहले तो हम ले लेते वैल्यू ऑफ अनफर्निश्ड एकोमोडेशन, ठीक है, और फिर उसमें हम ऐड कर देते, उसमें सर ऐड कर लेंगे वैल्यू ऑफ फर्नीचर। और वैल्यू ऑफ फर्नीचर क्या होती है? अगर वो परचेज्ड बाय एम्प्लॉयर हो, एम्प्लॉयर को मैंने शॉर्ट फॉर्म में ई डबल आर लिख दिया, तो हम लेते हैं 10% ऑफ कॉस्ट ऑफ फर्नीचर। और अगर वो टेकन ऑन हायर हो, किराए पर लेकर दिया गया हो, तो फिर हायर चार्जेस ले लेते हैं। और उसके बाद मैंने आपसे कहा था कि in every case if any amount is recovered, if any amount is recovered from the employee, short form में लिख दिया E double E, then such amount shall be reduced from the value of accommodation.
ठीक है सर, ये बात भी हमने समझ ली। अब तो सर क्वेश्चन करना बनता है। मन तो बहुत है बेटे कि मैं आपको यहां पर क्वेश्चन करवा दूं, लेकिन एक समस्या आ रही है। समस्या क्या आ रही है कि मेरा लॉ अभी भी चल रहा है, अभी होटल वाला कंप्लीट नहीं हुआ, तो ये भी कंप्लीट कर लेते हैं, वरना लॉ बीच में इनकम्प्लीट रह जाएगा, उसके बाद हम क्वेश्चन कर लेंगे। ठीक है सर, तो होटल वाले रूल भी हमें बताइए। आइए जी होटल वाले रूल देखते हैं। Accommodation provided in a hotel, third case था हमारे पास, accommodation provided in a hotel. अब क्या है कि होटल में लोगों को बहुत मजा आता है। एम्प्लॉय ने अपने एम्प्लॉयर से कहा कि सर मैं तो होटल में रहूंगा। एम्प्लॉयर ने कहा भाई तू होटल में रह, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, बड़ी बड़ी कंपनीज हैं, वो होटल के अंदर भी ठहरा सकते हैं। अब गवर्नमेंट कह रही है कि जो लोग होटल में रहते हैं उनसे भी टैक्स मिलना चाहिए, क्योंकि जो लोग होटल में रहते हैं, होटल में रहने का बहुत बड़ा खर्चा आता है, वो खर्चा कंपनी के ऊपर आ जाता है और इससे कंपनी की इनकम डिक्रीज होती है और गवर्नमेंट का टैक्स भी डिक्रीज होता है। एम्प्लॉय कहता है कि सर पैसे तो कंपनी ने भरने हैं ना, मुझे होटल में रहने दो, जहां जाएगा वहां जा जाके होटल में रहता रहता है मजे से, और खर्चा कौन उठाता है? खर्चा उठाता है एम्प्लॉयर। गवर्नमेंट में भी ऐसा होता है, गवर्नमेंट एम्प्लॉय जा करके होटल में बैठ जाता है और होटल के अंदर जाके मजे से रहता है, और खर्चा कौन भरता है? सरकार भरती है। तो गवर्नमेंट ने रूल को चेंज किया। गवर्नमेंट ने कहा कि अगर कोई एम्प्लॉय होटल में जाके रहेगा तो फिर उसका वैल्यू ऑफ बेनिफिट कैसे निकाला जाएगा, उसके लिए अलग रूल होगा। ठीक है, तो अकोमोडेशन प्रोवाइडेड इन होटल, ये दोनों के लिए रूल है, चाहे वो गवर्नमेंट हो, एम्प्लॉयर हो, या फिर वो कोई अदर एम्प्लॉयर हो, दोनों के लिए रूल है। तो क्या वैल्यू होगी? तो value of perquisite shall be Value of hotel accommodation shall be number A 24% of salary या फिर number 2 actual charges of hotel whichever is less. For the period of accommodation. जितने पीरियड रहा होगा उतने पीरियड के लिए ही लेनी है। ध्यान ये रखना है कि दोनों में से लेस लेना है और सैलरी का मीनिंग वही है जो कि हमने अभी डिस्कस किया था। इसके लिए ये आपको याद रखना बहुत जरूरी है कि गवर्नमेंट ने कहा कि कई बार क्या होता है कि एक एम्प्लॉय को एक स्टेट से दूसरी स्टेट में शिफ्ट किया जाता है, तो वो कहता है कि जी मुझे शिफ्टिंग के दौरान प्रॉब्लम होती है। तो गवर्नमेंट ने कहा शिफ्टिंग के दौरान अगर वो एम्प्लॉय होटल में रह रहा है तो फिर हम उसको टैक्स नहीं करेंगे। तो इस बात को गवर्नमेंट ने साफ-साफ लिखा हुआ है, however if accommodation is provided in a hotel, यानी आपको होटल में ठहराया गया, then following shall not be taxable, तब हम इसे टैक्स नहीं करेंगे। लेकिन एक शर्त है, इफ नंबर वन, इफ ऐसे लिखो, if accommodation is provided for not more than 15 days, यानी कि 15 दिन से ज्यादा नहीं थी। और दूसरा, accommodation is provided on transfer of employee From one place to another place, इसका मतलब आपकी एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर हो रही थी और मतलब ट्रांसफर के वक्त आपको होटल में 15 दिन की तक की एकोमोडेशन दी गई। अगर ये दोनों शर्तें हुई तो फिर ये वाली वैल्यू आपको सरकार छोड़ देगी और टैक्स नहीं करेगी। ठीक है सर, ये बात भी समझ में आ गई। ठीक है, अभी भी एक छोटा सा पॉइंट और मेरे पास रह गया है, वो भी लिख लेते हैं। एक लास्ट पॉइंट और हमने आपको बताना है, ये बुक का पेज नंबर 53 है, यहां लिखा हुआ है कि accommodation provided at new place, आपका ट्रांसफर हुआ, आपके लिए नए मकान में, नई जगह पर मकान एम्प्लॉयर ने प्रोवाइड किया। While retaining accommodation at other place. अब बेटे मुझसे कहा गया कि सर आपकी शिफ्टिंग दिल्ली से बॉम्बे हो रही है। मैंने कहा ठीक है, रहूंगा कहां? एम्प्लॉयर ने कहा कि बॉम्बे में आपके लिए मकान अरेंज कर दिया गया है। मैंने कहा ठीक है। उन्होंने कहा सर नेक्स्ट मंथ की फर्स्ट डेट से आपने बॉम्बे चले जाना है। तो मैं क्या करूंगा, मैं अपने परिवार से कहूंगा कि आप पुराने मकान में रुकिए, मैं कुछ सामान लेकर के पहले नए मकान में जाऊंगा, वहां जाकर के उसकी सेटिंग करूंगा। एम्प्लॉयर ने कहा कि हमने आपको नया मकान दे दिया है तो पुराना मकान छोड़ दीजिए। मैंने कहा पुराना मकान कैसे छोड़ दूं, जब तक मेरे नए मकान का काम पूरा नहीं हो जाता, मेरी शिफ्टिंग पूरी नहीं हो जाती, तब तक मेरी फैमिली पुराने मकान में रहेगी, मैं नए मकान में रहूंगा। गवर्नमेंट को भी पता है कि ये जेन्युइन केस है। तो धीरे धीरे हम सारा सामान लेके वहां शिफ्ट हो जाएंगे। फिर फैमिली से कहूंगा कि हाँ सारी शिफ्टिंग हो गई है, आप लोग आ सकते हैं। फिर मैं अपनी फैमिली को लेके वहां जाऊंगा और फिर अपने पुराने मकान की चाबी अपने एम्प्लॉयर को पकड़ा दूंगा कि लीजिए पुराना मकान मैंने आपको हैंड ओवर कर दिया। इसका मतलब शिफ्टिंग के समय एक एम्प्लॉय के पास दो मकान हो सकते हैं, एक तो पुराना वाला और एक नए वाला।
ऐसे में गवर्नमेंट कहती है कि तीन महीने तक हम इस बात को एक्सेप्ट करने के लिए तैयार हैं कि आपकी मजबूरी है, लेकिन थ्री मंथ्स के बाद आपको एक ही मकान अपने पास रखना होगा, दोनों मकान आप अपने पास नहीं रख सकते। ठीक है, इसी का ये रूल है। आइए मेरे साथ इस रूल को नोट कर लेते हैं। Two houses valuation of more than one house on transfer. Transfer के वक्त हमारे पास दो मकान हो सकते हैं। In case of transfer from one place to another place, if employee is provided house at new place, उसे नई जगह पर मकान दिया गया, and also allowed to retain house at the old place, और पुरानी वाली जगह पर भी वो अपना मकान होल्ड करता है, तो फॉर द फर्स्ट 90 डेज, तो लगभग तीन महीने का समय है। एवरेजली अगर हम एक महीने में 30 डेज मान के चले तो 90 डेज का टाइम दिया गया। For the first 90 days from the date of transfer, ठीक है, value of one house, value of one house whichever is lower shall be taxable. तो पहले 90 दिन तक दोनों में से कोई एक मकान आपका टैक्स होगा जिसकी भी वैल्यू कम है, और after 90 days both the houses shall be taxable या शैल बिकम टैक्सेबल। ठीक है सर, ये बात भी हमने समझ ली। दूसरा, एक और छोटी सी चीज आप पढ़ लीजिए, उसके बाद ये हमारा एकोमोडेशन का लॉ खत्म हो जाता है कि accommodation provided by the employer shall be tax free, यानी कि एकोमोडेशन को हम टैक्स नहीं करेंगे अगर एकोमोडेशन एम्प्लॉय को दी गई, क्योंकि एम्प्लॉय को काम करना पड़ रहा है एट माइनिंग साइट, माइनिंग पर काम कर रहा है, ठीक है, या oil exportation, exploration, oil exploration का काम कर रहा है, उसकी साइट पर काम कर रहा है, या कोई प्रोजेक्ट एग्जीक्यूशन की साइट पे काम कर रहा है, डैम की साइट पे काम कर रहा है, पावर जनरेशन साइट पे काम कर रहा है, ऐसी जगहों पर काम कर रहा है और उसे एकोमोडेशन दी गई एक टेम्परेरी नेचर की जिसका एरिया 800 स्क्वायर फीट से कम था, और वो जगह जहाँ माइनिंग या ऑयल एक्सप्लोरेशन या ऐसी एक्टिविटीज हो रही हैं वो 8 किलोमीटर दूर था from the local limits of any municipality या एनी कंटोनमेंट बोर्ड, ठीक है, या फिर, या फिर जो उसको हाउस दिया गया वो हाउस दिया गया in remote area. Sir what is remote area? Remote area मतलब ऐसा दूर दराज का इलाका जो 40 किलोमीटर दूर है एक ऐसे शहर से जिसकी पॉपुलेशन 20,000 से कम है, और वो भी लेटेस्ट पब्लिश्ड इन इंडिया। ठीक है सर, आइए जी, अब हमने क्या पढ़ा पहले तो हम उसे रिवाइज करेंगे कि हमने पढ़ा क्या।
सबसे पहले मैंने आपको पढ़ाया कि what is the value of accommodation. Accommodation government भी दे सकती है, नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉयर भी दे सकता है, होटल में भी दी जा सकती है। अगर एकोमोडेशन देने वाला गवर्नमेंट एम्प्लॉयर हो, सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट, तो फिर लाइसेंस फी, ठीक है सर। और अगर वो फर्निश्ड हो तो उसमें वैल्यू ऑफ फर्नीचर जोड़ देना। वैल्यू ऑफ फर्नीचर हमेशा 10% ऑफ कॉस्ट ऑफ फर्नीचर या फिर हायर चार्जेस होगा, ठीक है सर। अगर एम्प्लॉय से अमाउंट रिकवर किया है तो माइनस कर देना, ठीक। अब आया मेरे पास इंपॉर्टेंट केस कि सर एकोमोडेशन देने वाला गवर्नमेंट एम्प्लॉयर नहीं था, तो फिर चेक करना कि एकोमोडेशन एम्प्लॉयर ने खरीद के दी है या किराए पे लेके दी है। अगर खरीद के दी है तो पॉपुलेशन के अकॉर्डिंगली 7.5, 10 या 15% ऑफ सैलरी लिया जाएगा। अगर रेंट पे लेके दी गई है तो फिर लोअर ऑफ रेंट या 15% ऑफ सैलरी लिया जाएगा। स्लैब आपको याद रखनी है, अप टू 10 लाख तक ये स्लैब है, 10 टू 25 की ये स्लैब है और मोर देन 25 की ये स्लैब है। ये सारा कुछ याद करने के बाद बच्चे के दिमाग में टेंशन आती है कि सर सैलरी क्या है। अभी बताया था, सैलरी है बेसिक, डीए का forming part, fees, bonus, commission, सभी तरह के टैक्सेबल अलाउंसेस और मॉनेटरी पेमेंट्स जो कि परक्विजिट के नेचर की ना हो। क्या क्या शामिल नहीं करना, employer contribution to provident fund शामिल मत करना, रिटायरमेंट बेनिफिट शामिल मत करना। सैलरी केवल ड्यू बेसिस पर लेनी है उस पीरियड की जिस पीरियड के लिए अकोमोडेशन प्रोवाइड की गई है, इसका मतलब एडवांस सैलरी मत लेना। सर अगर ये पार्ट टाइम एम्प्लॉय है तो जितने भी एम्प्लॉयर से ये सब अमाउंट मिल रहे हैं उसे जोड़ लेना, ठीक है सर। अब हम क्वेश्चन करते हैं। देखिए जी, illustration 4.14। R furnishes following particulars of his remuneration for the previous year 15-16. Basic salary हमेशा टैक्सेबल होती है। डियरनेस अलाउंस हमेशा टैक्सेबल है।
लंच अलाउंस, मैंने आपको बताया था कि जिस अलाउंसेस का नाम हम नहीं पढ़ेंगे वो अलाउंसेस हमारे पास फुल्ली टैक्सेबल होगा। मेडिकल अलाउंस फुल्ली टैक्सेबल होगा, सिटी कंपेंसेटरी अलाउंस टैक्सेबल होगा। Children education allowance per child for 2 children, ठीक है, 2 चिल्ड्रन के लिए माफ होता है, लेकिन 230 नहीं, केवल 100 रुपीज ही एग्जेम्प्ट होते हैं, रिमेनिंग पोर्शन टैक्सेबल होता है। He is provided with rent free accommodation, इसका मतलब उससे कोई भी अमाउंट चार्ज नहीं किया जाता, ठीक है sir. Next, the cost of furniture provided is 1 lakh, इसका मतलब फर्निश्ड एकोमोडेशन है, यस सर, और साथ में 2 एयर कंडीशनर भी उसको दिए गए हैं, 2 एयर कंडीशनर भी दिए गए हैं जिनका कंपनी ने हायर पे लिया है और जिनका रेंट जाता है 2000 rupees per annum. Compute the value of rent free accommodation if accommodation is provided by case number 1 government. और गवर्नमेंट के लिए गवर्नमेंट का रूल लगता है, तो गवर्नमेंट के रूल से लाइसेंस फी है 500 रुपीज पर मंथ। तो केस नंबर 1 कर देते हैं पहले हम सॉल्व। इलस्ट्रेशन नंबर 4.14, Girish Ahuja, page number है 53। Case 1, accommodation provided by government, license fee 500 into 12, 6000 plus 10% of cost of furniture, that is 1 lakh, तो ये हो गया 10,000 plus hire charges of 2 ACs, 2000 एक एसी का है, 4000, तो हमारी परक्विजिट वैल्यू हो गई 20,000।
Case number two, accommodation provided by RBI. अब बेटे आरबीआई एक बैंकिंग कंपनी है, तो आप इसे गवर्नमेंट मत समझ लेना, इसीलिए कोई लाइसेंस फी एप्लीकेबल नहीं है। सेकंड केस था कि accommodation is provided by RBI and accommodation has been taken on rent by the RBI at 5000 per month. अगर एकोमोडेशन रेंट पर ली जाती है तो वैल्यू ऑफ परक्विजिट होती है, value of perquisite 15% of salary या रेंट। रेंट तो हमें दिया हुआ है 5000 into 12, which ever is lower. अब सर सैलरी ढूंढनी पड़ेगी, आइए जी सैलरी ढूंढे। Working note, calculation of salary for the purpose of house accommodation. Salary ढूंढनी है for the purpose of house accommodation. बताइए, सबसे पहले दिया बेसिक, बेसिक लेंगे सर बारह हजार बारह महीने के लिए, one lakh forty four thousand. DA, sorry DA है one thousand rupees per month, लेकिन फोर्टी परसेंट फॉर्मिंग पार्ट है, इंटू ट्वेल्व, तो ये हो गया forty eight hundred. Lunch allowance, सभी टैक्सेबल अलाउंसेस लेने होते हैं और लंच अलाउंस पूरा का पूरा टैक्सेबल होता है, चौबीस सौ रुपये। Medical allowance, medical facility exempt है लेकिन मेडिकल अलाउंस पूरी तरह से टैक्सेबल है, फाइव हंड्रेड।
City compensatory allowance 300 into 12, 3600। Children education allowance 230 रुपए मिल रहा है, जिसमें से 100 रुपीज एग्जेम्प्ट है, तो इसका मतलब 130 रुपीज पर मंथ दोनों बच्चों का इंटू 12, तो 260 इंटू 12, 3120। अच्छा जी, इसके साथ साथ अगर मुझे कोई फी, कोई बोनस, कोई कमीशन दिया होता तो वो मैं ऐड कर लेता। अगर सर कोई ओवर टाइम दिया होता ऐड कर लेता। सर अगर कोई एडवांस सैलरी दी होती नहीं ऐड करता। Employer contribution to provident fund दिया होता नहीं ऐड करता। कोई ग्रेचुटी, रिटायरमेंट बेनिफिट दिया होता नहीं ऐड करना। ठीक है, तो ये one lakh forty four thousand plus forty eight hundred plus twenty four hundred, six thousand, thirty six hundred और three one two zero, one lakh sixty three thousand nine twenty, one sixty three nine twenty, one six three nine two zero working note में निकाला है, इनटू पंद्रह परसेंट, ये हो गया 24,588। तो इन दोनों में से लोअर हो गया 24,588 प्लस वैल्यू ऑफ फर्नीचर। तो वैल्यू ऑफ फर्नीचर मैंने ऊपर निकाल के दिखा रखी है 10,000 और 4,000, 14,000, 38588। ये हो जाएगी वैल्यू ऑफ परक्विजिट जो कि टैक्सेबल है। उसके बाद था अगर ये एकोमोडेशन एक्स वाई जेड ने दी होती टेकन ऑन रेंट, तो केस 3, ये भी केस 2 में भी नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय था, एम्प्लॉयर था, और यहां भी नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉयर है, तो कोई भी फैक्ट बदला नहीं है, इसलिए केस 3 में भी सेम वैल्यू आएगी, सेम आंसर आएगा। ठीक है सर।
आइए जी नेक्स्ट इलस्ट्रेशन देखते हैं 4.15। 4.15 कह रहा है A is working as general manager of P company limited and particulars of his salaries are given below. बताइए जी, सैलरी है तो ये बेसिक है, बोनस है, कन्वेंस अलाउंस है, मेडिकल अलाउंस है, employer contribution to recognise provident fund है। He has been provided with rent free accommodation in Moradabad, यानी कि उससे कोई भी चार्ज नहीं लिया जाता है, चार्ज लिया जाता हो तो लास्ट में माइनस कर देना। मुरादाबाद, अब मुरादाबाद शहर की population exceeds 10 lakh but does not exceed 25 lakh. Compute value of accommodation if accommodation is owned by the company. अब पॉपुलेशन मेरे काम की है और accommodation has been taken on rent by the company at 7000 per month. ठीक है सर, दोनों ही केस में पहले तो सैलरी निकालनी पड़ेगी for the purpose of accommodation. Salary 10,000 per month include होगी, बोनस 19,200। अब यहां कोई पर मंथ नहीं लिखा तो आपको बता दूं बोनस पर मंथ नहीं होता, बोनस साल में एक ही बार मिलता है और मोस्टली जगहों पर आपको मिलेगा कि बोनस मिलता है at the time of Diwali, Diwali bonus बोलते हैं। इसीलिए आपको बोनस के आगे पर मंथ नहीं मिलेगा और ये एनुअल है और ये टैक्सेबल भी होता है और ये एकोमोडेशन की कैलकुलेशन में सैलरी में भी लिया जाता है। तो ये 19,200। कन्वेंस अलाउंस, ये डीटीसी हुआ का अलाउंस है जो कि जितना स्पेंड कर दोगे उतना एग्जेम्प्ट हो जाएगा। 70% स्पेंड कर दिया है तो ये 14,000 का 30%, 4,200, ये आपका टैक्सेबल है और ये आपका एकोमोडेशन की सैलरी में भी इंक्लूडेड होगा। मेडिकल अलाउंस पूरी तरह से टैक्सेबल होता है तो ये पूरा का पूरा लिया जाएगा। Employer contribution to recognise provident fund, ये मैंने आपको बताया था डज नॉट इंक्लूड की लिस्ट में है, नहीं लेना सर, और कुछ दिया नहीं है। तो ये आपकी सैलरी बन गई 1,49,400। अच्छा, केस नंबर 1, अगर अकोमोडेशन ओन्ड बाय कंपनी है तो पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग 10% हो जाएगा, तो 1,49,400 का 10%, forty nine thousand, sorry, 14,940।
अच्छा सर, अगर ये रेंट पे लिया है तो 15% ऑफ सैलरी या rent paid whichever is less, तो बी केस में 15% लेंगे, 22,410 वैल्यू आ रही है, और actual rent whichever is less, तो वैल्यू इज 22,410। मैंने आपको रीड कर दिया, क्वेश्चन बहुत सिंपल है, बनाइएगा। सिक्सटींथ क्वेश्चन, आर ने आपको ये सैलरी इनकम के पर्टिकुलर्स दिए हैं, basic, DA which is forming part of salary, city compensatory allowance, children education allowance, transport allowance. Children education allowance माफ होता है 100 rupees per month for maximum of 2 children. Transport allowance माफ होता है 1600 रुपीज पर मंथ। रिवाइज भी करते हुए चलना है। तो he is provided with rent free unfurnished accommodation owned by the employer. तो पॉपुलेशन चाहिए। Fair rental value of the house is 24,000 per annum. ये मेरे काम का नहीं है। What is fair rental value मेरे काम का नहीं है। तो ये क्वेश्चन आप बहुत इजीली कर सकते हैं, होमवर्क में जाएगा। फिर बुक कह रही है अगर पिछली इलस्ट्रेशन में ये ओन्ड ना होता, रेंट पे लिया होता, तो आपको पता है रेंट पेड और 15% of salary whichever is lower हो जाता, ठीक है। और बस ये सारे क्वेश्चन आपके पास होमवर्क में जाएँगे। 4.18 भी आपके पास होमवर्क में जाएगा और 4.18 में house rent accommodation, he was entitled to house rent allowance है, परक्विजिट है ही नहीं, तो ये हाउस रेंट अलाउंस का क्वेश्चन हो गया। तो मेरे ख्याल से सॉल्यूशन भी अवेलेबल है, आप इसे कर सकते हैं। उसके बाद दूसरे परक्विजिट्स की बात शुरू हो जाएगी, इसीलिए आज की क्लास हम यहीं पर अब कंप्लीट करते हैं। चलिए, okay, tata, bye bye, see you.